नमस्कार, मैं हूं प्रियंका तिवारी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको नवरात्रि में करने के लिए बहुत ही सामान्य तरीके से hawan vidhi बताने जा रही हूँ। तो हवन करने के लिए क्या-क्या पूजा सामग्री आपको चाहिए होगी, तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो दिया हुआ है, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। बहुत ही सामान्य सी पूजा सामग्री है, जैसे कि हम यहाँ पर सामान्य विधि से हवन दिखाने वाले हैं जो कि हर एक व्यक्ति कर सकता है। तो हवन शुरू करने के लिए सबसे पहले एक आसन बिछाकर बैठ जाएं। गुसा या फिर ऊनी आसन पर बैठकर पूजा की जाती है और माता की पूजा में लाल आसनों का प्रयोग किया जाता है। तो आसन बिछाकर बैठने के बाद सबसे पहले अपने आप को पवित्र करें। कुश की मदद से अपने ऊपर तीन बार जल डालते हुए पवित्रीकरण करें और इसके बाद आचमन करने के लिए उल्टे हाथ की मदद से सीधे हाथ में जल डालते हुए मुख में छुआकर जल गिराना होता है। तो ओम केशवाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, इस प्रकार से बोलते हुए आचमन करें। और चौथी बार थोड़ा सा दूर होकर के जो है ओम ऋषिकेशाय नमः बोलते हुए हाथ धो लें। और अब हाथों को अच्छी तरह से पोंछकर पूजा शुरू करने से पहले एक दीपक प्रज्वलित कर लें। सीधे ज़मीन पर दीपक ना रखें, दीपक के नीचे चावल अवश्य रखना चाहिए। दीप देवता हमारे सभी अच्छे बुरे कर्मों के साक्षी होते हैं, इसलिए अगर आपने भी अखंड दीपक की स्थापना नहीं की है तो हवन शुरू करने से पहले एक अलग से दीपक प्रज्वलित अवश्य कर लें। और इसके बाद ओम दीप नारायणाय नमः बोलते हुए दीप देवता का ध्यान करें, उन्हें चावल फूल अर्पित करें। और इसके बाद अब हम हवन कुंड का भी पूजन करेंगे। हवन कुंड को भी अच्छी तरह से पवित्र और पूजित कर लेना चाहिए। यहाँ पर हम मिट्टी के हवन कुंड में हवन करने जा रहे हैं। हमें कभी भी भूल कर भी लोहे के हवन कुंड में हवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोहे का हवन कुंड शास्त्रों में अच्छा नहीं बताया गया है। मारक क्रिया के लिए या फिर पितरों की पूजा के लिए जो है लोहे का पात्र जो है हवन करने के लिए ठीक है, लेकिन अगर शुभ कार्यों की पूजा करते हैं तो सबसे उत्तम मिट्टी का हवन कुंड बताया गया है। अगर आप अगर किसी धातु का हवन कुंड प्रयोग में कर रहे हैं तो किसी अच्छी धातु का जो है आप हवन कुंड उपयोग में लाएं। यहाँ पर मैंने मिट्टी का हवन कुंड जो है स्वयं से बनाया हुआ है। अगर आप मिट्टी का हवन कुंड स्वयं से बनाना सीखना चाहते हैं तो मैंने इसका वीडियो अपने चैनल पर डाला हुआ है कि आप खुद से मिट्टी का हवन कुंड कैसे बना सकते हैं, तो उस वीडियो को चला करके आप सीख सकते हैं। तो हवन कुंड को भी पूजित करने के बाद अब हम जो है हवन करने का संकल्प लेंगे। संकल्प के लिए हाथ में चावल, फूल, कुसा और थोड़ा सा जल डालना चाहिए और थोड़ी सी दक्षिणा भी ज़रूर रखनी चाहिए। संकल्प में बोलना है कि मैं अपने नवरात्रि व्रत अनुष्ठान की संपूर्णता के लिए हवन करने का संकल्प लेती हूँ। या फिर अगर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रहे हैं या फिर जो भी आपकी पूजा पाठ है, सिंपल भाषा में आप बोलिएगा कि मैं अपनी पूजा पाठ की संपूर्णता के लिए या फिर दुर्गा सप्तशती पाठ किया है, जो भी अनुष्ठान किया है उसकी संपूर्णता के लिए हवन करने का संकल्प लेती हूँ। हे माता रानी, हे श्री गणेश, निर्विघ्नता से हमारे हवन कार्य को संपूर्ण करवाइएगा और हमारी सभी पूजा विधियाँ स्वीकार कीजिएगा। इस प्रकार से बोलते हुए हवन कुंड के पास जो है आप अपना संकल्प रख सकते हैं। और संकल्प करने के बाद हमें हवन की निर्विघ्न संपूर्णता के लिए सबसे पहले गौरी गणेश का पूजन अवश्य कर लेना चाहिए। तो वैसे तो हम हमेशा जो है जहाँ पर भी हम माता की स्थापना करते हैं या फिर मंदिर में ही जो है हवन कार्य करते हैं, तो वहीं पर आसन पर बैठे बैठे ही अगर हमने घर में कलश स्थापना, जवारे बोए हैं या फिर अखंड दीपक की स्थापना की है तो गौरी गणेश की तो स्थापना की ही जाती है। तो वहीं सबसे पहले गौरी गणेश का और कलश का और माता दुर्गा का विधिवत पूजन कर लेंगे। जैसे कि शाम की पूजा का वीडियो मैंने दिया हुआ है, पंचोपचार से रात्रि की पूजा की जाती है, तो पूजा करने से पहले और फिर हवन शुरू करना चाहिए। और अगर आपने कलश स्थापना नहीं की है तो जो भी आप रोज़ पूजा करते हैं माता दुर्गा की, उसी प्रकार से सबसे पहले श्री गणेश का भी ध्यान कर लें, श्री गणेश का पूजन कर लें और इसके बाद माता दुर्गा की पूजा के बाद हवन आपको करना चाहिए। और अगर आपने अखंड दीपक रखा हो तो दीप देवता का भी पूजन कर लें। यहाँ पर हमने अलग से दीपक प्रज्वलित किया हुआ है तो यहाँ पर हम दीप देवता का पूजन जो है कर लेंगे। सबसे पहले उन्हें चंदन लगाएंगे, पुष्प अर्पित करेंगे, अक्षत इत्यादि अर्पित करने के बाद जो है धूप दीप करने के बाद और नैवेद्य अर्पित करना चाहिए। तो नैवेद्य के रूप में जो भी आपके पास फल फूल मिठाई हो तो नैवेद्य अर्पित करें, जल घुमा दें नैवेद्य में और इसके बाद हम अग्नि प्रज्वलित करेंगे। तो हवन करने के लिए अग्नि प्रज्वलित करने का तरीका भी ध्यान से देखिएगा, क्योंकि अक्सर ही यहाँ पर लोग गलती करते हैं। सबसे पहले लकड़ियाँ और उपले रख देते हैं, बाद में नीचे से अग्नि प्रज्वलित करते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत तरीका है। ऐसी अग्नि चिता की अग्नि होती है कि पहले ऊपर से लकड़ी रख दी, नीचे से आग जलाई। हवन की अग्नि के लिए सबसे पहले अग्नि प्रज्वलित की जाती है और बाद में उसमें समिधाएँ यानी कि लकड़ी और उपले रखे जाते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि उपले का एक भाग तोड़ लेना है, उसके ऊपर एक कपूर या फिर आप जो है रुई की बाती रखिए घी में डुबो करके और फिर उसमें अग्नि प्रज्वलित कीजिए। और इसके बाद हवन कुंड में पूर्व दक्षिण कोने से, जो अग्नि का कोना होता है, पूर्व दक्षिण कोने से घुमाते हुए आप जो है तीन बार घुमा सकते हैं और फिर जो है आप अग्नि हवन कुंड के बीच में रख दीजिए और इसके बाद जो है आप समिधाएँ रखिए। आम की लकड़ी आप उपयोग में ला सकते हैं अगर नहीं मिल रही है नवग्रहों की लकड़ियाँ। नवग्रहों की लकड़ियाँ अलग होती हैं, आम की लकड़ी जो है सर्वोत्तम है, हर प्रकार से जो है आप किसी भी प्रकार के हवन में उपयोग में ला सकते हैं।
और अगर नवग्रहों की किसी प्रकार की शांति करवानी है तो अलग अलग से वो भी आप ले आइएगा। और यहाँ पर मैं आपको एक और महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहती हूँ कि लोग क्या करते हैं, सबसे पहले उपला अच्छी तरह से जला लेते हैं, फिर एकदम बुझी अग्नि रख देते हैं, उसमें हवन करते हैं। ये गलत तरीका है क्योंकि धुएँ में कभी भी हवन नहीं किया जाता है। पहले हम भी ऐसा करते थे जब मतलब थोड़ा उम्र कम थी, लेकिन एक बार पंडित जी आए थे घर में, उन्होंने कहा कि हवन जो है धुएँ में नहीं किया जाता, ऐसा करने से जो है हम अगले जन्म में जो है अंधे हो सकते हैं या फिर गलत परिणाम आप समझ सकते हैं। तो कभी भी जो है धुआँ में हवन नहीं करना चाहिए। जब अग्नि प्रज्वलित हो तभी जो है अग्नि देव का दर्शन करके उनका पूजन करें, फिर जो है आप हवन करें। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि अग्नि हमेशा जलती रहनी चाहिए। अग्नि प्रज्वलित करने के बाद अग्निदेव का पूजन करना चाहिए। जल घुमाते हुए सबसे पहले हम पंचोपचार विधि से उन्हें चंदन लगाएंगे, अक्षत अर्पित करेंगे, पुष्प अर्पित करेंगे, धूप बत्ती जलानी चाहिए तो धूप बत्ती जलाएंगे और इसके बाद नैवेद्य अर्पित करना चाहिए। तो अगर आपने घी रखा हो तो घी के रूप में भी नैवेद्य अर्पित कर सकते हैं या फिर फल मिठाई जो भी आपकी सामर्थ्य हो, अग्निदेव को भी नैवेद्य अर्पित ज़रूर करना चाहिए। और फिर हम घी से आहुतियाँ देने के बाद hawan samagri से आहुतियाँ देंगे। तो यहाँ पर hawan samagri भी आपको बता देती हूँ, अगर आप बाज़ार से नहीं लाते हैं तो घर में ही शुद्ध पवित्र बनानी चाहिए। तो इसके लिए अगर आप दो कप काली तिल लेते हैं तो तिल का आधा जौ लेना होता है, तो दो कप तिल तो एक कप जौ लेना चाहिए और जौ का आधा आधा कप चावल लेना चाहिए। इस प्रकार से तीनों को अच्छी तरह से धोकर सुखाकर बढ़िया से मिला लें और फिर आप उसमें पंचमेवा मिला सकते हैं, गुग्गुल मिला सकते हैं, घी गुड़ और मिला करके जो है आपको हवन करना चाहिए। हवन आहुतियों के अब हम मंत्र शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अग्नि देवता को घी से आहुतियाँ प्रदान करेंगे। वैसे सर्वप्रथम पांच देवताओं को मंत्र बोलते हुए घी से आहुतियाँ प्रदान की जाती हैं, लेकिन मैंने पिछली बार वीडियो बनाया हुआ था, उसमें मैंने मंत्र उच्चारण करते हुए पूरी hawan vidhi बताई थी, लेकिन लोगों ने कहा कि और भी सरल विधि चाहिए, इसलिए आज का ये वीडियो लेकर के आई हूँ। इसमें आपको और भी सरल तरीके से hawan vidhi बताने वाली हूँ। तो अगर आप ये पाँच मंत्र नहीं बोलना चाहते हैं तो आप केवल ओम आग्नेय स्वाहा बोलते हुए घी से आहुतियाँ प्रदान कर सकते हैं। और इसके बाद चार बार hawan samagri से भी ओम आग्नेय नमः स्वाहा बोलते हुए आहुतियाँ प्रदान कर सकते हैं। तो हवन आहुति प्रदान करने के लिए मुद्रा ध्यान में रखिएगा। अनामिका और मध्यमा उंगली के साथ अंगूठे का उपयोग करते हुए आपको जो है आहुति प्रदान करनी है। इसे मृगी मुद्रा कहते हैं। मृगी मुद्रा से जब भी आप स्वाहा बोलते हैं तो आपको ऐसी भावना करनी है कि जब भी आप हा बोलते हैं तो भगवान ने मुख खोला हुआ है और जैसे हम किसी को निवाला खिला रहे हैं ऐसे ही बड़े प्रेम से जब भी हम हा बोलते हैं तो बड़े प्रेम से जो है हमें मृगी मुद्रा के माध्यम से आहुतियाँ जो है अग्नि में प्रदान करनी है। तो इस प्रकार से जो है आप स्वाहा बोलकर मृगी मुद्रा से आहुतियाँ प्रदान कीजिए। अग्नि देवता के नाम की हमने आहुतियाँ प्रदान कर दी है। अब हमें श्री गणेश के नाम की जो है आहुति प्रदान करनी है। तो अगर आपके पास दूर्वा हो तो उसे घी में डुबोकर जो है ओम गंगणपतये स्वाहा इस प्रकार से बोलते हुए जो है आप आहुतियाँ प्रदान कीजिए। और ना हो तो आप केवल hawan samagri से आठ बार प्रत्येक देवी देवताओं की आहुति प्रदान करनी चाहिए। संभव नहीं है तो आप केवल चार बार सभी देवी देवताओं के लिए आहुति प्रदान कीजिए और संभव ना हो तो केवल एक बार सभी देवी देवताओं के नाम की जो है आहुति प्रदान कीजिए। तो जैसे कि ओम गंगणपतये स्वाहा, ओम गंगणपतये स्वाहा। इसके बाद दूसरी ओम गौरी देव्यै स्वाहा, ओम गौरी देव्यै स्वाहा। गौरी माता के नाम की चार आहुतियाँ या फिर आठ। इसके बाद ओम शिवाय स्वाहा, ओम शिवाय स्वाहा। इसके बाद नौ ग्रहों के नाम की अलग अलग नाम बोलकर जो है आपको आहुतियाँ देनी चाहिए। और अगर किसी भी प्रकार से संभव ना हो तो आप केवल ओम नवग्रहाय नमः स्वाहा इस प्रकार से बोलते हुए आप आहुतियाँ दे सकते हैं। आप स्क्रीन पे मंत्र देख पा रहे हैं, ओम सूर्याय स्वाहा, ओम चंद्रमसे स्वाहा, इस प्रकार से बोलते हुए जो है आप नौ ग्रहों की आहुतियाँ प्रदान कीजिए। इसके बाद जो भी आपने जप किए हों या फिर दुर्गा सप्तशती के तेरह अध्यायों से या फिर दुर्गा माता के 108 नामों को बोलते हुए हवन आहुतियाँ दे सकते हैं। और अगर ये भी संभव ना हो तो नौ दुर्गाओं के नाम लेकर के, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, नौ माताओं के नाम लेकर के, जैसे कि ओम शैलपुत्रये स्वाहा, ओम ब्रह्मचारिणे स्वाहा, ओम चंद्रघंटाय स्वाहा, ओम कूष्मांडाय स्वाहा, ओम स्कंदमाताय स्वाहा, ओम कात्यायन्यै स्वाहा, ओम कालरात्र्यै स्वाहा, ओम महागौर्यै स्वाहा, ओम सिद्धदात्र्यै स्वाहा। अगर आपसे ये मंत्र बोलने कठिन लगते हों तो आप केवल जैसा आप नाम बोल सकते हैं, ओम शैलपुत्री माता नमः स्वाहा, ओम ब्रह्मचारिणी माता नमः स्वाहा, ऐसे भी बोल के आप आहुतियाँ दे सकती हैं। और अगर ये भी संभव ना हो कि नौ माताओं के नाम ही याद नहीं है तो आप केवल ओम दुम दुर्गाय नमः बोलते हुए भी हवन आहुतियाँ दे सकती हैं। अगर आप 108 आहुतियाँ देना चाहती हैं तो मूंगफली रख लीजिएगा 108 गिन करके, जैसे कि मैंने यहाँ पर रखी हुई है। और क्योंकि एक और अन्य सदस्य नहीं होता, क्योंकि अगर हम पंडितों से कराते हैं तो माला जाप को करते जाते हैं।
तो अगर नहीं संभव है तो मूंगफली रख सकते हैं गिन करके और हवन आहुतियाँ दीजिए, एक मूंगफली दूसरी कटोरी में रखिए, ऐसा करते हुए जो है आपकी 108 आहुतियाँ पूरी हो जाती हैं। तो इस प्रकार से माता दुर्गा के नाम की आहुतियाँ प्रदान करने के बाद अगर आपने कलश स्थापना वगैरह की हुई है तो गौरी गणेश के बाद कलश के लिए भी आहुतियाँ प्रदान ज़रूर करनी चाहिए, जो कि मैं पहले बताना भूल गई थी। तो यहाँ पर ओम वरुणाय स्वाहा, ओम वरुणाय स्वाहा इस प्रकार से बोलते हुए आठ, चार या फिर एक जो भी आप आहुतियाँ प्रदान करना चाहते हैं, वरुण देवता को भी आहुतियाँ प्रदान ज़रूर करनी चाहिए। हवन जब भी हम करते हैं तो कुल देवता को आहुति प्रदान ज़रूर करनी चाहिए। कुल देवता को, ग्राम देवता को तो ओम कुल देवताय नमः स्वाहा, ओम ग्राम देवताय नमः स्वाहा इस प्रकार से बोलते हुए आठ, चार, एक जितनी भी आप आहुतियाँ सबके लिए दे रहे हैं तो कुल देवता को भी याद ज़रूर करना चाहिए। और साथ ही साथ जिन भी देवी देवताओं की आप रोज़ पूजा करते हैं या जो भी आपके इष्ट देव हैं उनके नाम की भी आहुतियाँ आपको ज़रूर देनी चाहिए। जैसे कि ओम हनुमते नमः स्वाहा, ओम सरस्वत्यै नमः स्वाहा। और अगर किन्हीं देवी देवताओं के नाम याद नहीं आ रहे हैं तो सर्व देवी देवताभ्यो नमः स्वाहा। इस प्रकार से जिन भी देवी देवताओं को हम भूल जाते हैं, फिर हवन में गलतियां हो जाती हैं, तो उनके लिए भी है जो है हम आहुतियाँ प्रदान कर सकते हैं। इस प्रकार से हवन करने के बाद पूर्णाहुति प्रदान करनी चाहिए। तो बड़े प्रकार से जब हवन होता है तो नारियल के द्वारा जो है पूर्णाहुति प्रदान की जाती है। छोटा हवन है तो आप बड़ी सुपारी से या फिर छोटी सुपारी से हम यहाँ पर कर रहे हैं तो छोटी सुपारी को यहाँ पर जो है हम पूरी तरह से घी में डुबो लेंगे और एक छोटा चम्मच लेकर के जो उसमें पूरा घी भर लेना है, सुपारी को रख लेना है उसमें और खड़े होकर के पूर्णाहुति प्रदान करनी है। तो घी से भरी हुई चम्मच उसमें डूबी हुई सुपारी रखकर जो है ओम पूर्णाहुति नमः स्वाहा बोलते हुए पूर्णाहुति प्रदान करनी है। और इसके बाद घी से धारा लगाई जाती है तो एक चम्मच फुल घी भर करके और अग्नि में घी से धारा लगा करके इस प्रकार से हवन संपूर्ण कीजिए। हवन करने के बाद दान दक्षिणा भी अवश्य करनी चाहिए, आ, क्योंकि जो भी हम जप करते हैं, चाहे हम हवन करते हैं, जो भी पूजा पाठ में गलतियां हो जाती हैं, कहीं ना कहीं हम दान दक्षिणा इसीलिए करते हैं ताकि हमारे जो है पूजा पाठ जो है सफल हो, हमारी गलतियों की पूर्ति हो जाए, इसलिए भी दान दक्षिणा किया जाता है। तो आचार्य नहीं आए हैं फिर भी अगर आप जो भी सौ पचास हो, पाँच सौ, एक हज़ार, तो आप वो हाथ में चावल फूल कुशा लेकर के संकल्प ले लें कि ये मैं अपने आचार्य को दूंगी। इस प्रकार से बोलते हुए आप रख लें और जब भी आचार्य के पास जाएं तो उनके पास जो है दक्षिणा पहुंचा दें। साथ ही साथ आप अनाज भी दान कर सकते हैं, जैसे कि आपने नौ दिन भोजन नहीं किया है तो कुछ अनाज जो है आपको दान करना चाहिए। ये आपके व्रत की सफलता, अनुष्ठान की सफलता के लिए ही किया जाता है। आपने कहीं भी देखा होगा जप इत्यादि किया जाता है तो कुछ एक्स्ट्रा जप भी किया जाता है कि जो भी हमारी जबान लटपटा जाती है तो उसकी गलतियों के लिए एक्स्ट्रा जप हम किए रहेंगे तो प्रतिपूर्ति हो जाएगी। तो इस तरह से आपको हवन करना है। एक और विधि है कि जब भी आप हवन करके उठें अपने आसन से तो आसन के नीचे का जल जो है माथे पे अवश्य लगा लीजिएगा। सकते हैं लास्ट में आप क्षमा याचना ज़रूर कीजिएगा माता से कि मैं कुछ नहीं जानती हूँ, ना तो आवाहन, ना पूजा, ना हवन करना, ना कोई मंत्र जप करना, तो हे माता मेरी सभी विधियाँ स्वीकार कीजिएगा और मुझे अपना आशीर्वाद प्रदान कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा होगा। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी कोशिश करूँगी आप सभी के प्रश्नों के उत्तर दे सकूँ। और आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप सभी को किन विषयों पर जो है वीडियो चाहिए, कोशिश करूँगी उन्हीं विषयों पर जो है आपको वीडियो उपलब्ध करा सकूँ। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, एक बार मेरे चैनल पर ज़रूर आएँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो डालती रहती हूँ, जो भी शास्त्रों ग्रंथों से पढ़ती रहती हूँ या फिर जो भी आप व्रत इत्यादि करते हैं तो पूजा पाठ करके वीडियो उपलब्ध कराती हूँ। तो एक बार चैनल पर ज़रूर आइएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकॉन पर प्रेस कर लेंगे तो आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता रानी, ओम नमः शिवाय।